आप लोगों की संक्या कम जरूर है लेकिन आपना होसला और आपनी के चाकेत है इस चाकेत के साथ है जानूरा की दुनिया में बंदर एक ऐसे जीव हैं जो इंसानों की हाव भाव को बहुत जल्दी समझ जाती हैं और सैतानिया करने मिन का मुकाबला कोई नहीं कर सकता अगर खाने के मामले मिन से कोई छेड़ छाड़ करता है तो ये बहुत जल्दी भढ़क जाती हैं और किसी पर भी हमले कर सकती हैं आए दिन बंदरों की कई फणे क्लिप्स सोसल मेडिया पर अपलोड होते रहते हैं जिन्हें देखने के बाद हमारी हसी नहीं रुपती तो आज किस बीडियो में हम आपको बंदरों की कुछ ऐसी फणी क्लिप्स दिखाने वाले हैं जिनको देखकर आपको भी खूम मज़ा आने वाला है इसलिए बीडियो के आखिर तक बने रहिए चलिए बीडियो के स्टार्ट कर लेती है सबसे पहले इस जीनियस बंदर को देखिए जहां एक जाले के सामने किसी ने कोक की बोटल रख दी थी जिस पर इस बंदर भाई की नजर पड़ गई और इसके बाद ये पता नहीं कहां से एक इस्टिक लेकर आया और बोटल को अपने पार्ष लाने की कोसिस करने लगा और काफी मसकत के बाद आखिर कार बंदर बोटल को पाही लेता है और उसे खोल कर सारा cold drink पी जाता है इतनी मैनत के बाद आज बंदर भाई की तो पार्टी हो गई यहाँ पर ये बंदर बकाइदा कार साफ करता दिख रहा है जिसके फेसियल एक्स्पेशन को देख कर ऐसा लगता है कि जैसे कह रहा हो पालतू बंदर के नाम पर साले ने नौकर बना दिया मुझे बेचारे मंकी को खाने क्लिए क्या क्या करना पड़ रहा है आए दिन मंकी चलते फिरते लोगों को तंग करते रहती है और गाडियों में भी घुस कर खाने की चीज़ा छेन कर भाग जाती है ऐसे में ये आटो वाला तो बंदरों का भी बाप निकला जैसे ही बंदर उसकी आटों की तरफ आता है तो वो नकली टाइगर निकाल कर बंदर की सामने रख देता है फिर क्या? बंदर की सारी हवा वही निकल जाती है और डर कर वहां से भाग निकलता है यहाँ एक कुत्त अपने घर के अंदर से ही सीसे पर पंजब मारते हुए बाहर खड़े बंदर को धंकी दे रहा था लेकिन ये बंदर उसके धंकी का जवाब बड़े सांथ सुभाव से देता है अब भाई ये बंदर ऐसा करके क्या साबित करना चाहता है कमेंट करके जरूर बताना अगर अब बाबा रामदेव के शड़ी फैन को देखना चाहते हैं तो इस बंदर को देखिए कैसे ये कांत में बैठ कर पेट वाला योगा कर रहा है लगता है कि ये बंदर भाई बाबा रामदेव के पी सोट करोड देखता है दोस्तो बंदर इतने सरारती और हिमती होते हैं कि टाइगर से भी पंगा ले लेती हैं यहां देखिए कैसे ये बंदर पेट से लटक कर कभी टाइगर का कांड खिचता है तो कभी फूँच और टाइगर बेचारा मोह ताकता रह जाता है क्योंकि ऐसा करने के बाद बंदर तुरंद प्याण पर वापस भाग जाता है